Rahul Gandhi ji chief justice of India क्या हो गए हैं? तो पैंसठ वर्षों तक शासन कर रहे थे, वो सब न्याय का दूध बह रहा था। अब नरेंद्र मोदी आ गए, देश में विकास होने लगा, दुनिया में डुगडुगी बजने लगा, दुनिया में लोग डरने लगा, नतमस्तक होने लगा, तो अन्याय हो गया। गंगा में एक पुल बनाने में कांग्रेस पार्टी को 20 साल लगता था, अब हर दो साल में गंगा जी में दो चार गो पुल बन रहा है, तो बड़ा अनर्थ हो गया। मतलब नरेंद्र मोदी अन्याय कर रहे हैं, इसीलिए हिंदुस्तान की जनता उनके पीछे पीछे घूम रहा है। Rahul Gandhi न्याय कर रहे हैं तो कोई पूछिए नहीं रहा है।
नमस्कार, मेरा नाम सदन आप देख रहे हैं ek news24। हमारे साथ बातचीत करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के एमएलसी नवल किशोर यादव हैं। आज चौदह तारीख है, भारत जोड़ो न्याय यात्रा निकाला जा रहा है। कांग्रेस की तरफ से कहा गया है कि भारत में दस साल से जो अन्याय हुआ है, अन्याय काल के खिलाफ है ये न्याय यात्रा।
अच्छा, Rahul Gandhi ji chief justice of India क्या हो गए हैं? ये न्याय करेंगे। और लंबे समय तक साठ वर्षों पैंसठ वर्षों तक शासन कर रहे थे, वो सब न्याय का दूध बह रहा था। अब नरेंद्र मोदी आ गए, देश में विकास होने लगा, दुनिया में डुगडुगी बजने लगा, दुनिया में लोग डरने लगा, नतमस्तक होने लगा, तो अन्याय हो गया। पूरे भारत में जोड़ने के लिए चारों तरफ सड़क बन गया, four lane, six lane, eight lane, तो बड़ा खराब हो गया। गंगा में एक पुल बनाने में कांग्रेस पार्टी को बीस साल लगता था, अब हर दो साल में गंगा जी में दो चार गो पुल बन रहा है, तो बड़ा अनर्थ हो गया। अरे क्या कहना, Rahul Gandhi जी को अभी वैसी खेत बधार में घूमना चाहिए, घूमते घूमते कुछ ज्ञान होगा, अभी समय है, दस बीस साल में ज्ञान हो जाए तो कुछ बात करें। न्याय देना काम न्यायालय का है, आप पॉलिटिकल आदमी हैं, आप पॉलिटिकल बात करें, पॉलिटिकल भाषा का प्रयोग करें। और कौन अन्याय कर रहा है, मतलब नरेंद्र मोदी अन्याय कर रहे हैं इसीलिए हिंदुस्तान की जनता उनके पीछे पीछे घूम रहा है। Rahul Gandhi न्याय कर रहे हैं तो कोई पूछिए नहीं रहा है। ये सब बकवास की बात है।
आपने अभी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का नाम लिया। शिवानंद तिवारी हैं, राजद के राष्ट्रीय उपाध्यक्ष हैं। उन्होंने कहा कि प्राण प्रतिष्ठा का जो समारोह का आयोजन किया गया अयोध्या में, उसमें राम कम दिख रहे हैं, नरेंद्र मोदी ज़्यादा दिख रहे हैं।
शिवानंद जी तो धर्म को मानते नहीं है, उनको कहाँ से आ, इसीलिए उनको राम नजर नहीं आ रहे हैं, उनको नरेंद्र मोदी नजर आ रहा है। कोई नई बात नहीं है। जिस गीता की उत्पत्ति कृष्ण ने किया, पूरा भारत गीता में उलझ गया और कृष्ण छूट गया। इसका मतलब ये नहीं कि कृष्ण छोटा हो गया, चूंकि कृष्ण के कृत्य है गीता, इसलिए उसके उपदेशों में पूरा भारत उलझ गया और कृष्ण छूट गए। आज राम के प्रतिष्ठा, राम के राम लला के प्रतिष्ठा हो रहा है और नरेंद्र मोदी पूरे दुनिया में जाने जाते हैं, इसीलिए शिवानंद तिवारी जी को लग रहा होगा कि नरेंद्र मोदी जी के शोहरत बढ़ रहे हैं। बड़ा काम करने से काम करने वाला का शोहरत बढ़ता ही है, धैर्य रखना चाहिए।
राम मंदिर की चर्चा हुई है तो कांग्रेस पार्टी का कहना है कि राम मंदिर एक एजेंडा है, क्योंकि अभी तो अधूरा है, काम भी नहीं हुआ है। 2024 का जो लोकसभा चुनाव होना है अप्रैल में, उसके ठीक पहले ये लोग आनन फानन में जबरदस्ती राम मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा कर रहे हैं।
जबरदस्ती कर रहे हैं। इसके पहले ये, ये तोड़वा रहे थे तो कहाँ थे? अरे भाई, बच्चा जिस दिन जन्म लेता है उसी दिन पहलवान जन्म लेता है, कभी सोचे हैं क्या? उसको टाइम लगता है पहलवान होने में। प्राण प्रतिष्ठा हो गया, बन रहा है, बनेगा। दुनिया में एक विशालतम मंदिर जो ऐतिहासिक हो रामलला का, वो बनने का प्रोग्राम है, तो बन रहा है, तो बनने में समय लगेगा थोड़ा। ये पॉलिटिकल भाषा और बात नहीं है, अपने धर्म और संस्कृति को कैरी करने का अधिकार सबको है और नरेंद्र मोदी जी ये हिंदुस्तान में हमारे धर्म को कैरी कर रहे हैं।
आप सुन रहे थे भारतीय जनता पार्टी के एमएलसी नवल किशोर यादव को। सत्ता के दावेदारों के हिस्सों से कुछ सवाल जवाब हुए, बाकी सिलसिला चलता रहेगा। अब आपकी बारी, आपकी क्या राय है नीचे कमेंट बॉक्स में बताइए और देखते रहिए news24। मेरे सहयोगी आशुतोष सिंह के साथ मैं सदन जी पटना।